है फ्रेंड्स, आप लोग को स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल eduhumsafar, सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग के लिए बिहार पुलिस का जो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की भर्ती आई हुई है, जिसका एक सात और पंद्रह अक्टूबर को एग्जाम होने वाला है, जो कि इसके लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। उसके लिए Rukmini prakashan द्वारा vol-2 Practice Set निकाला गया है। यह जो प्रैक्टिस सेट है इसमें कुल 25 सेट दिया गया है, जो कि बिहार पुलिस नया पैटर्न जो जारी किया है 10वीं कक्षा अथवा समकक्ष स्तर उसी स्तर पर तैयार किया गया है। इसमें 25 में से हम 18 सेट का Discussion करा दिए। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसको जरूर देखिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चन आने की बहुत संभावना होगी। और एक इसी, इसी का Rukmini prakashan का vol-1 आया था जिसमें 30 प्रैक्टिस सेट था, उसका भी Discussion कराए हुए हैं। और एक किरण पब्लिकेशन का आया था जिसमें 20 प्रैक्टिस सेट था, और एक एडुटेरिया का आया था जिसमें 10 प्रैक्टिस सेट था। ये चारों प्रैक्टिस सेट का Discussion कराए हुए हैं, जो कि रोज़ आपको 8 बजे इसका Discussion कराया जाता है। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो चारों का अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया, आप वहां से देख लीजिएगा। आइए देखते हैं आज टेस्ट नंबर 19 का Discussion कराने वाले हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन जो दिया गया जो कि न्यूमेरिकल है फिजिक्स का, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो पहला क्वेश्चन दिया गया, यदि एक कण को एक बिंदु द्रव्यमान m के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के बिंदु A से B तक तीन अलग-अलग पथ 1 2 3 से ले जाने में किया गया है क्रमशः W1, W2 और W3, तो W1, W2, W3 में सही संबंध क्या हो जाएगा? तो इसका जो सही संबंध हो जाएगा गुरुत्वीय क्षेत्र निकालने के लिए होता है W equal to F into S होता है। तो इसको जब कीजिएगा तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा W1 equal to W2 equal to W3 हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि यदि चंद्रमा पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन करता है तब इसके लिए आवश्यक वेग क्या हो जाएगा? तो इसके लिए आवश्यक वेग जो हो जाएगा यह 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यह पलायन वेग होता क्या है? तो पलायन वेग वह न्यूनतम वेग होता है जिसमें किसी वस्तु को पृथ्वी के सतह से ऊपर की ओर फेंके जाने पर वह गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाता है, उसी को क्या कहा जाता है, और पृथ्वी पर वापस नहीं आता है उसी को पलायन वेग कहा जाता है, जो कि कितना होता है तो 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि 15 डिग्री सेल्सियस पर दिए गए गैस का प्रेशर P है, यदि आयतन स्थिर रखा जाए तो प्रेशर 3P करने के लिए तापमान कितना होना चाहिए? तो यह जो तापमान जो होना चाहिए यह हो जाएगा 591 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि बॉयल्स का नियम क्या होता है, तो बॉयल्स का नियम जो होता है इसमें स्थिर जो होता है ताप रहता है, जो कि P is directly proportional to 1 by V हो जाता है। वही क्वेश्चन पूछ दे कि चार्ल्स का नियम क्या होता है, तो चार्ल्स का नियम में जो स्थिर जो रहता है दाब रहता है, जो कि यह क्या हो जाता है तो V is directly proportional to T हो जाता है।
आगे फिर अगर क्वेश्चन पूछ देगा एवोगैड्रो का नियम क्या होता है, तो इसमें दाब और मात्रा जो होता है स्थिर राशि होता है, जो कि यह क्या होता है, तभी is directly proportional to N होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक तत्व के समस्थानिकों के अणु के द्रव्यमान में अंतर का कारण क्या है, तो इसका अंतर का कारण जो मुख्य अंतर का कारण जो हो जाएगा उसके नाभिकीयों में न्यूट्रॉनों को अलग अलग संख्या है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि मध्य कान में मौजूद तीन हड्डियों के नाम क्या है, बताना आपको कि मध्य कान में जो तीन हड्डियां पाई जाती हैं उसे किस नाम से जाना जाता है, यह जो जाना जाता है हैमर, एनविल और स्टीर अप के नाम से जाना जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि पाव की हड्डियां कौन कौन सी हो सकती है, तो यह जो होता है फीमर होता है, टीबिया होता है, फिबुला होता है, यह पाव की हड्डी होती है। वही क्वेश्चन पूछ दे कि हाथ की हड्डी को किस नाम से जानते हैं, तो यह जो जाना जाता है रेडियस, अल्वा और ह्यूमरस के नाम से जाना जाता है। इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया we should drink several glasses of the water daily if we want and to remain healthy, no error. इसमें बताना है कि कौन सा एरर दिया गया है या क्या इसमें हो जाएगा, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया है चूज द करेक्ट ट्रांसलेशन। यहाँ करेक्ट ट्रांसलेशन चूज करना है। दिया गया है कि आज वर्षा हो सकता है, आज वर्षा हो सकती है, इसका अंग्रेजी अनुवाद क्या हो जाएगा, तो इसका अंग्रेजी अनुवाद जो हो जाएगा इट मे रेन टुडे। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया चूज द करेक्ट प्रीपोजिशन। यहाँ करेक्ट प्रीपोजिशन बताना है, तो देखते हैं क्या दिया गया था, I would wondered dash his intelligence. तो इसमें जो सही जो आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, एट हो जाएगा। I wondered at his intelligence, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया choose the correct combination of sentence. इसका कॉम्बिनेशन ऑफ सेंटेंस बताना है, सही कौन सा हो जाएगा, तो दिया गया the sun set they returned home. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा यह हो जाएगा when the sun set they return home. इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, इनमें से चितरंजन का विलोम क्या हो जाएगा, बताना आपको कि चितरंजन का विलोम इनमें से क्या हो जाएगा, तो यह जो हो जाएगा नश्वर हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि वही क्वेश्चन पूछ दे कि अल्प जीव का क्या होता है, यहाँ दिया गया है अल्प जीव, अल्प जीव का विलोम क्या हो जाएगा, तो यह जो हो जाएगा दीर्घ जीव हो जाएगा। तथा यहाँ दिया गया क्षणिक, क्षणिक का क्या हो जाएगा, तो इसका शाश्वत हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया थोथा चना बाजे घना, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है, बताना आपको कि थोथा चना बाजे घना इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाता है, इसका अर्थ जो हो जाएगा यह अल्प बुद्धि वाला अधिक डींग मारता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ देगा थोथी बातें क्या होता है, इसका मुहावरे का अर्थ यह जो होता है केवल बातें करना होता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया the synonyms of hazy, hazy का सिनोनिम्स बताना है, पर्यायवाची बताना है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हैजी क्या होता है। तो हैजी जो होता है यह हो जाता है अस्पष्ट या धुंधला होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इनडिस्टिंक्ट हो जाएगा, उसका मतलब क्या होता है तो अस्पष्ट होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं, दिया गया कि आह वेदना मिली विदाई, यह उक्ति किस रचनाकार की है? तो यह जो है यह जयशंकर प्रसाद की है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया श्रृंगार शब्द का तद्भव रूप कौन सा है? बताना आपको कि श्रृंगार शब्द जो है इसका तद्भव रूप क्या हो जाएगा? तो इसका तद्भव रूप जो हो जाएगा श्रृंगार हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यह श्रृंगार है जो यह कौन सा है? तो यह जो है तद्भव रूप जो है यह जो श्रृंगार हो जाएगा, जो कि यह एक तत्सम शब्द है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया हिंदी के किस रचनाकार को प्रथम भारत भारती सम्मान मिला था? बताना आपको कि प्रथम भारत भारती सम्मान हिंदी के किस रचनाकार को मिला था? तो यह जो मिला था महादेवी वर्मा को मिला था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि महादेवी वर्मा को यमा पुस्तक के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि चांद का मुंह टेढ़ा है, इनमें से किस कवि की रचना है? बताना आपको कि ये चांद का मुंह टेढ़ा है, इनमें से किस कवि के द्वारा यह रचना किया गया था? तो यह जो रचना किया गया था मुक्ति बोध द्वारा यह किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है। इसमें बताना है कि कौन सा गलत कथन दिया गया है जो गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया है। सबसे पहला दिया गया अधातु एक घनायन होता है, घनायन बनाता है, जो कि पहला ही जो दिया गया गलत दिया गया है। फिर आगे दे दिया गया है कि अधातु ऋणायन बनाता है, जो कि सही है। अगला दिया गया अधातु विद्युत का कुचालक होता है, जो कि ये भी सही है। आगे दिया गया अधातु है अम्लीय ऑक्साइड बनाता है, ये भी सही है। तो इसमें गलत ही चूज करना था, इसका जो गलत है ए नंबर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा। जो तत्व आवर्त सारणी में दाएं भाग में पाए जाते हैं तथा पी ब्लॉक के तत्व होते हैं उससे क्या होता है? तो वो सब अधातु होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि दिया गया कि संलग्न चित्र में बिंदु ए और बीच के तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा। तो प्रतिरोध निकालने के लिए आपको फॉर्मूला जो होता है वन बाई are बटा में one by R one plus one by R two plus one by R three होता है, डैश डैश होता है, प्लस करते जाइए। तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा, टू ओम आ जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 60 सेंटीमीटर है। चश्मे के लेंस प्रयुक्त करने पर यह दूरी घटकर 12 सेंटीमीटर रह जाती है, तो लेंस की क्षमता क्या हो जाएगी? तो 12 सेंटीमीटर जब रह जाएगा तो लेंस की जो क्षमता हो जाएगा यह प्लस बीस बटा में तीन डायोप्टर हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो one by F equal to one by V minus one by U होता है। तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो यह क्या हो जाएगा? तो यह बी नंबर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सल्फा ड्रग्स का खोज किसने किया था? बताना आपको कि सल्फा ड्रग्स जो है उसका खोज किसने किया था? तो यह खोज किया गया था जी डोमेक द्वारा खोज किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि यह कब खोज किया गया था? तो 1932 में इन्होंने सल्फोनामाइड्स औषधि की खोज किया जो जीवाणुओं की प्रतिक्रिया करता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि 75 कूलम्ब आवेश के अंत में विषुवतीय क्षेत्र के एक बिंदु तक लाने में किया गया कार्य यदि बारह पॉइंट पाँच जूल हो तो इस बिंदु पर का विभव क्या हो जाएगा? तो इसका जो विभव जो हो जाएगा, इसका फॉर्मूला जो होता है विद्युत ऊर्जा निकालने के लिए आवेश गुने विभवांतर हो जाता है। तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो आ जाएगा जीरो पॉइंट एक छः छः भी हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कोई वस्तु नियत त्वरण जो कि कांस्टेंट एक्सेलरेशन के साथ विराम से चलना शुरू करता है तो इसका वेग कितना हो जाएगा? तो इसका वेग जो हो जाएगा सीधे समय के लिए समानुपातिक हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। यहाँ बताना है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। इधर दिया गया रोग दिया गया है तथा इधर रोग वाहक दिया गया है। तो देख लेते हैं, इसमें सबसे पहला जो दिया गया हैजा दिया गया है, यह जो होता है घरेलू मक्खी से, जो कि सही दिया गया। अगला दिया गया मलेरिया, जो कि मादा एंडिस मच्छर से, जो कि यह गलत है। मलेरिया कैसे होता है? तो मादा एनेफिलीज मच्छर के काटने से होता है, तो यह गलत दिया गया है। अगला दिया गया डेंगू, डेंगू जो दिया गया है इधर मादा एनेफिलीज दिया गया है, जो कि यह गलत है। यह क्या हो जाएगा? तो मादा एंडीज मच्छर के काटने से डेंगू होता है, तो यह इसका हो जाएगा और ये इसका हो जाएगा, तो ये दोनों गलत दिया गया। तो इसमें सही कौन सा है? तो एक नंबर। उपयुक्त युग्मों में से कौन सा सुमेलित रही है, तो मतलब कौन सा सही है? तो इसमें केवल एक सही है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया किसी पदार्थ का क्षेत्रीय प्रसार गुणांक एक पॉइंट छः गुने दस के पावर माइनस पाँच के माइनस वन है, इस पदार्थ के आयतन प्रसारण गुणांक का मान निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा? तो इसका जो गुणांक निकालने के लिए जो फार्मूला जो होता है अल्फा बटा में एक होता है इक्वल टू बीटा बटा में टू हो जाएगा तथा गामा बटा में तीन हो जाएगा, जो कि अल्फा बीटा और गामा क्या है? तो अल्फा जो होता है रेखीय प्रसार गुणांक होता है, बीटा जो होता है क्षेत्रीय प्रसारण गुणांक होता है और गामा जो होता है आयतन प्रसारण गुणांक होता है। इसको जब सॉल्व करने पे क्या हो जाएगा? तो यह जो हो जाएगा यह आ जाएगा दो पॉइंट चार गुने दस के पावर माइनस पाँच, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया किसमें एसपी संकरित कार्बन है। इसमें बताना है कि एसपी संकरित कार्बन इसमें किसमें है, यह जो हो जाएगा C H triple one C H, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो सी सिंगल बॉन्ड जो सी होता है, कार्बन और कार्बन के बीच अगर सिंगल बॉन्ड हो तो वह क्या होता है? तो एस पी थ्री बॉन्ड बनाता है, जबकि वही डबल बॉन्ड अगर हो जाए, डबल बॉन्ड अगर किसी कार्बन के बीच में होता है तो वह कौन सा बनाता है? तो वह जो बनाता है एस पी टू बनाता है। याद रखिएगा जो ट्रिपल बॉन्ड होता है वह एस पी बनाता है और सिंगल बॉन्ड जो होता है एस पी थ्री बनाता है, वही डबल बॉन्ड जो होता है एस पी टू बनाता है। याद रखिएगा जो कि कार्बन जो होता है आवर्त सारणी के वर्ग चौदह का सदस्य होता है। आगे देख लेते हैं बिहार के किस प्रकार के उद्योगों का प्रत्यास्था और संभावना है। तो यह जो संभावना जो है यह कृषि आधारित उद्योग का संभावना है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि बिहार की सबसे पुरानी नहर कौन सी है। बिहार की सबसे पुरानी नहर कौन सी है बताना है, तो यह जो हो जाएगा सोन नहर है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि इसका निर्माण कब किया गया था, तो इसका निर्माण जो किया गया था अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में किया गया था। आगे देख लेते हैं, भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु साठ से बासठ वर्ष की गई है। यह जो बासठ वर्ष किया गया है यह पंद्रहवें का किया गया है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। पंद्रहवा जो संवैधानिक संशोधन जो था उसी में यह मुख्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति जो है साठ से बासठ वर्ष कर दिया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि स्टेलकाइट स्थलाकृति का निर्माण होता है। बताना आपको कि स्टेलकाइट जो स्थलाकृति है उसका निर्माण कैसे होता है, तो यह जो निर्माण होता है भूमिगत जल द्वारा होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, जो कि दिया गया कि चौदह फरवरी 2023 को किस खिलाड़ी ने रांची में national open race walking championship में खिताब जीतकर राष्ट्रीय पुरुषों की 20 किलोमीटर पैदल चाल का रिकॉर्ड तोड़ा है। तो यह जो रिकॉर्ड तोड़े हैं अक्षदीप सिंह ने तोड़े हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से कौन से पौधे के जड़ों का कार्य नहीं है। बताना है आपको कि इसमें से पौधे के जड़ों का इसमें से कौन सा कार्य नहीं है। तो सबसे पहला दिया गया प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण जो होता है वह पौधे का पत्ती द्वारा होता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर जाएगा, यह जड़ के द्वारा नहीं होता है। प्रकाश संश्लेषण में होता क्या है, तो इसमें जो होता है सिक्स सी ओ टू होता है प्लस उसके बाद बारह एच टू ओ हो जाता है। जब इसको सनलाइट के प्रेजेंस में और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में जब यह रिएक्शन होता है तो उसके बाद रिएक्शन होने के बाद क्या बन जाता है, तो C six H twelve O six बनता है, प्लस इसमें सिक्स एच टू ओ बनता है, उसके बाद सिक्स ओ टू बनता है। ये जो है बैलेंस रिएक्शन है। ऐसे डायरेक्ट याद रखने के लिए आप लोग याद रखते हैं कि C O two plus H two O जब सूर्य के प्रकाश में सनलाइट के प्रेजेंस में और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में जब रिएक्शन होता है तो क्या बनता है, तो C six H twelve O six बन जाता है, उसके बाद एच टू ओ बनता है, उसके बाद ओ टू बनता है। इसको हम बैलेंस करके लिख दिए हैं, आप लोग इसको जरूर याद रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन एक फिक्स रहता है। आगे देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन दिया गया कि एक गैस को 80 जूल ऊष्मा दी जाती है, इसकी आंतरिक ऊर्जा में 30 जूल की वृद्धि हो जाती है, तो किया का, गया कार्य क्या हो जाएगा, तो इसका किया गया जो कार्य हो जाएगा यह 50 जूल हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा प्लेनेटरी बॉडीज के लिए केपलर के नियमों में से एक नहीं है। आपको बताना है कि प्लेनेटरी बॉडीज के लिए कौन सा केपलर के नियम के लिए एक नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो सबसे पहला दिया गया है एक ग्रह का ग्रह पथ दो केंद्रीय बिंदु में से एक पर सूर्य के साथ एक अंडाकार होता है, जो कि सही है।
अगला दिया गया कि एक ग्रह और सूर्य के जोड़ने वाली एक रेखा खंड समय के बराबर अंतराल के दौरान बाहर बराबर क्षेत्रफल बनाती है, जो कि ये भी सही है। अगला दिया गया कि एक ग्रह की कक्षीय अवधि का वर्ग अपने ग्रह पथ की अर्ध प्रमुख धुरी के घन के अनुपातिक होता है, जो कि ये भी सही है। अगला दिया गया कि कक्षीय अवधि ग्रह के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, जो कि यह जो है गलत दिया गया। तो इसमें जो जो आंसर हो जाएगा वह डी नंबर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि इसमें गलत ही पहचान करना था तो इसका गलत जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया चूज द करेक्ट वॉइस, यहाँ करेक्ट वॉइस चूज करना है। दिया गया good news is expected by us, तो इसका जो वॉइस जो हो जाएगा चेंज इन द वॉइस बताना है, तो इसका वॉइस जो हो जाएगा वी एक्सपर्ट गुड न्यूज, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, choose the incorrectly spelled word, इसमें जो गलत दिया गया उसको बताना है, तो इसमें जो गलत दिया गया वो बी नंबर दिया गया, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि अगला क्वेश्चन है, अकल का दुश्मन होना मुहावरे का अर्थ क्या है। बताना आपको कि अकल का दुश्मन होना जो मुहावरे है इसका अर्थ क्या हो जाएगा, तो इसका अर्थ जो हो जाएगा महामूर्ख हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि देवर शब्द का तत्सम रूप क्या कौन सा होता है, तो देवर शब्द का तत्सम रूप जो होता है यह दिव्यर होता है, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, स्वर्गारोहण का सही संधि विच्छेद कौन सा है। बताना आपको कि जो स्वर्गारोहण जो शब्द दिया गया है इसका सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, यह जो हो जाएगा स्वर्ग प्लस आरोहण हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया है, इसका आंसर बता देंगे और इसका पीडीएफ में आपको सॉल्यूशन के साथ दे दिया जाएगा। तो देख लेते हैं इसका जो आंसर जो हो जाएगा इसका ए नंबर हो जाएगा। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। ये अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। तथा अगला अगला क्वेश्चन देख लेते हैं इकतालीस नंबर, इकतालीस नंबर जो है इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। तथा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बयालीस नंबर, बयालीस नंबर जो है इसका भी आंसर डी नंबर हो जाएगा। तथा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं तिरालीस नंबर, तिरालीस का आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था। बताना आपको कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था, तो यह जो किया गया था ज्योतिबा फूले द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यह कब किया गया था, तो यह जो स्थापना किया गया था 24 सितंबर 1973 को पुणे महाराष्ट्र में किया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि मैथिली भाषा की भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में किस वर्ष सम्मिलित किया गया था। यह जो सम्मिलित किया गया था 2003 में किया गया था। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। बानवेवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा आठवीं अनुसूची में मैथिली, बोडो, डोंगरी और संथाली भाषा को सम्मिलित किया गया था। यही क्वेश्चन पूछ दे कि मूल संविधान में आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं थी, तो कुल चौदह भाषा थी, लेकिन वर्तमान में कितना है, तो वर्तमान में कुल बाईस भाषा है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था। तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें भारत का गवर्नर जनरल जो थे यह थे लॉर्ड कैनिंग थे। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। लॉर्ड कैनिंग जो थे भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे तथा भारत के प्रथम वायसराय थे। इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, चौराबाड़ी ग्लेशियर उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो चौराबाड़ी ग्लेशियर जो है उत्तराखंड के यह स्थित है रुद्रप्रयाग में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि यही चौराबाड़ी ग्लेशियर से ही अलकनंदा की सहायक नदी मंदाकिनी निकलती है, जो कि इसी ग्लेशियर के निकट गांधी सरोवर स्थित है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देगा कि गांधी सरोवर जो है किस ग्लेशियर के निकट है, तो यह जो है चौराबाड़ी ग्लेशियर के निकट है, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। अगला देख लेते हैं, जो कि मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया है, जो कि इसका जो सही आंसर जो हो जाएगा यह हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, जो कि उनचास नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। तथा अगला पचास नंबर क्वेश्चन दिया गया, पचास का आंसर क्या हो जाएगा, तो यह बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में किसका एक तरफा परिवहन होता है? तो यह जो एक तरफा परिवहन जो होता है यह जो होता है वह नाइट्रोजन का होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि यदि किसी निश्चित सांकेतिक भाषा, जो कि रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसका डायरेक्ट आंसर बता देते हैं, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इसका पीडीएफ में आपको सोल्यूशन के साथ दिया जाएगा। आगे देख लेते हैं, जो कि ये भी क्वेश्चन मैथ्स का दिया गया है, सॉरी रीजनिंग का ही है, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, त्रिभुज के अंतः केंद्र से भुजाओं पर डाले गए लंब को कहते हैं। यह जो लंब को कहा जाता है यह कहा जाता है अंतःवृत्त की त्रिज्या। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव जो कि प्रोटोप्लाज्म कहलाता है यह किसका बना होता है? तो यह जो बना होता है यह कोशिका द्रव, केंद्रक द्रव और अंतः कोशिकांग का बना होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा वह डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि वेसोप्रेसिन संबंधित है। बताना आपको कि वेसोप्रेसिन जो है किससे संबंधित है, तो यह जो संबंधित है वो मूत्र के सांद्रण से संबंधित है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया गर्भ निरोधक गोलियां में अधिकतर होता है। बताना आपको कि जो गर्भ निरोधक गोली जो होता है उसमें अधिकतर क्या होता है, तो इसमें जो अधिकतर होता है एस्ट्रोजेन और प्रोजेस्ट्रोन होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण का सही अनुक्रम है। बताना आपको कि मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण का सही अनुक्रम क्या हो जाएगा, यह जो हो जाएगा दाया अलिंद, दाया निलय, उसके बाद फेफड़ा, उसके बाद बाया अलिंद हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो यह होता है रुधिर परिसंचरण का सही अनुक्रम जो होता है यह होता है सबसे पहले महाशिरा में हो जाता है, उसके बाद महाशिरा से दाहिना अलिंद में, उसके बाद दाहिना निलय में जाता है, उसके बाद फुसफुस धमनी में, तब उसके बाद फेफड़ा में जाता है, उसके बाद फेफड़ा के बाद फिर फुसफुस शिरा में जाता है, उसके बाद बाया अलिंद में जाता है, उसके बाद बाया निलय में जाता है, तब महाधमनी में, तब धमनी में, तब छोटी धमनी में, उसके बाद कोशिका में जाता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं, दिया गया किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति 2000 हर्ट्ज है तो इसकी तरंग दैर्ध्य 0.2 मीटर है, ध्वनि तरंग की चाल ज्ञात करें। तो यह जो ज्ञात जो हो जाएगा इसका चार हजार चार सौ मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया राउरकेला इस्पात संयंत्र का लौह अयस्क का आपूर्ति होता है। बताना आपको कि लौह अयस्क की आपूर्ति जो राउरकेला इस्पात संयंत्र से होता है वह कहाँ स्थित है? तो यह जो है क्योंझर से होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो किसके सहायता से बना था? यह जो इस्पात जो ये स्थित है राउरकेला इस्पात, यह कोलकाता मुंबई रेल मार्ग पर उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिले में स्थित है, जो कि जर्मनी के सहयोग से यह बनाया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया शिवाजी एवं राजा जय सिंह के बीच पुरंदर की संधि किस वर्ष हुआ था? तो यह जो संधि हुआ था यह सोलह सौ पैंसठ में हुआ था। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारत के महानवादी का कार्यकाल निम्न में से क्या होता है। बताना आपको कि भारत के महानवादी जो होते हैं उनका कार्यकाल कितने साल का होता है। तो इनका कार्यकाल जो होता है यह जो होता है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होता है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। यह किस अनुच्छेद में चर्चा है, क्वेश्चन पूछ देगा कि भारत के महानवादी की चर्चा किस अनुच्छेद में है, तो यह जो है अनुच्छेद छिहत्तर में चर्चा है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि मुगल बादशाह जहांगीर की आत्मकथा तुजुक के जहांगीरी किस भाषा में लिखी गई है? तो यह जो लिखा गया है यह फारसी भाषा में लिखा गया है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा, जो कि तुजुक के जहांगीरी जो पुस्तक का पूरा मोती बिंद खान ने किया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि पक्षाभ शब्द से क्या तात्पर्य है। बताना आपको कि पक्षाभ जो शब्द है इसका तात्पर्य क्या है, तो इसका जो तात्पर्य जो हो जाएगा एक ऊंचा बादल हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कालबेलिया नृत्य मुख्य रूप से किस राज्य में है। बताना आपको कि कालबेलिया नृत्य जो है मुख्य रूप से किस राज्य में स्थित है, तो यह जो स्थित है राजस्थान में स्थित है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि राष्ट्रपति सॉरी उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं, इस बात का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में। बताना आपको कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं, इस बात का उल्लेख भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? तो यह जो किया गया है यह किया गया अनुच्छेद चौंसठ में किया गया तथा अनुच्छेद 89 में किया गया। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया फरवरी 2023 में विश्व हिंदी सम्मेलन का कौन सा संस्करण फिजी में आयोजित किया गया? बताना आपको कि फरवरी 2023 में जो विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में किया गया था वह कौन सा संस्करण था? तो यह जो संस्करण था यह बारहवां संस्करण था। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ देगी इसका पहला संस्करण कब मनाया गया था? तो इसका जो पहला संस्करण जो मनाया गया था उन्नीस में नागपुर महाराष्ट्र में मनाया गया था। यही क्वेश्चन पूछ दे कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो यह जो मनाया जाता है 10 जनवरी को मनाया जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि जो आहार 2023 एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला कहाँ आयोजित किया गया था, तो इसका आयोजन जो किया गया था यह नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अफीम युद्ध किसके बीच लड़े गए थे? बताना आपको कि अफीम युद्ध जो हुआ था वह किन के बीच हुआ था? यह जो युद्ध हुआ था ब्रिटेन और चीन के बीच हुआ था, जो कि अठारह सौ उनतालीस से 1842 के बीच में यह लड़ाई हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि वायु की में उड़ती एक चिड़िया का जल एन इक्वल टू चार बटा तीन के भीतर तैरती मछली जल के पृष्ठ से 30 सेंटीमीटर दूरी पर प्रतीत होता है, तो मछली का वास्तविक गहराई क्या हो जाएगा? तो मछली का जो वास्तविक गहराई निकालने के लिए क्या हो जाएगा, तो अपवर्तनांक बराबर हो जाएगा वास्तविक गहराई बटा में आभासी गहराई हो जाएगा। तो अपवर्तनांक जो दिया गया चार बटा तीन तीन दिया गया और वास्तविक गहराई निकालना है और तीस आभासी गहराई दिया गया है, तो इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका जो आंसर जो आ जाएगा सी नंबर हो जाएगा, इसका हो जाएगा चालीस सेंटीमीटर हो जाएगा। यदि फोटोन का तरंग दैर्ध्य का मान दो पॉइंट दो गुने दस के पावर माइनस ग्यारह मीटर है तो फोटोन का संवेग का मान क्या हो जाएगा? तो यह जो मान हो जाएगा इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास क्या हो जाएगा? तो आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो हो जाएगा वह one S two, two S two, two P six हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आदर्श गैस कहाँ पाया जाता है? तो आदर्श गैस जो होता है अठारहवें वर्ग में पाए जाते हैं, जो कि रेडोन जो होता है एक रेडियो सक्रिय तत्व होता है। आगे देख लेते हैं, छोटा नागपुर पठार विस्तृत है। बताना आपको कि छोटा नागपुर पठार जो है यह कहाँ स्थित है? तो यह जो है झारखंड में स्थित है। इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, बिहार के पहले सत्याग्रही कौन थे? बताना आपको कि बिहार के पहले सत्याग्रही कौन थे? तो यह जो पहले सत्याग्रही जो थे यह थे श्री कृष्ण सिंह थे। इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि निम्न में से कौन सा मनरेगा का उद्देश्य है। बताना आपको कि मनरेगा का इसमें से कौन सा उद्देश्य है। तो सबसे पहले तो जान लेते हैं कि मनरेगा का स्थापना कब किया गया था। तो यह जो बनाया गया था 2 अक्टूबर 2009 को बनाया था। किसके स्थान पे? तो यह जो बनाया गया था नरेगा एक्ट 2005 में जो आया था उसको बदल के 2 अक्टूबर 2009 में मनरेगा कर दिया गया था, जो कि इसका उद्देश्य जो था पहला जो दिया गया परिसंपत्ति का निर्माण करना, जो कि उद्देश्य था। अगला है सूक्ष्म सिंचाई को प्रोत्साहित करना, ये भी था, तथा अगला है जल प्रबंधन, ये भी था। तो उपयुक्त में से सभी, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश के प्रसिद्ध ब्रिस्टल डे परेड में गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में आमंत्रित किया गया था? तो यह जो आमंत्रित किया गया था वो फ्रांस को किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं 2023 फरवरी में भारत की पहली electronic AC double decker bus का उद्घाटन किस नाम से किया गया है? तो इसका उद्घाटन जो किया गया है स्विच ई आई वी बाईस के नाम से किया गया है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 6 अगस्त 2023 को अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशन को पुनर्विकास की आधारशिला पहले चरण में रखी गई है? तो यह जो पहले चरण में रखा गया 508 रखा गया। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया है कि पाराद्वीपीय भारत के शिखरों के समूह का चयन उनकी ऊंचाई के अवरोही क्रम अनुसार कीजिए। तो इसका जो अवरोही क्रम अनुसार जो हो जाएगा इसका सही आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। सबसे पहले अनाई मुड्डी हो जाएगा जो कि इसकी ऊंचाई कितनी है तो यह दो हज़ार छः सौ पंचानवे ऊंचाई है। तथा अगला है डोडा बेटा। डोडा बेटा जो है यह नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है जो कि दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर इसकी ऊंचाई है। उसके बाद गुरु शिखर जो हो जाएगा यह गुरु शिखर अरावली पर्वत की सर्वोच्च चोटी है जो कि एक हज़ार सात सौ बाईस मीटर हो जाएगा। तथा अगला है महेंद्रगिरी। महेंद्रगिरी जो है यह क्या हो जाएगा, तो यह जो पूर्वी घाट की सर्वोच्च चोटी जो है यह हो जाएगा, तो सॉरी पूर्वी घाट का यह पर्वत चोटी है जो कि एक हज़ार पाँच सौ एक मीटर है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया सूची वन सूची दो को साथ मिलाए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसका सही कूट मिलान करना है तो दिया गया राष्ट्रकूट। राष्ट्रकूट जो थे यह मान्य खेत थे, तो इसका चार हो जाएगा। तथा पांड्य, पांड्य जो थे मदुरई के क्षेत्र में रहते थे, यह तीन हो जाएगा। तथा चोल जो हो जाएगा, चोल जो थे तंजावर जो कि तंजौर के नाम से भी जाना जाता था, तो यह दो हो जाएगा। तथा होयसल, होयसल जो थे यह हॉलीवुड, तो यह जो एक हो जाएगा। तो इसका जो सही क्रम हो जाएगा चार तीन दो एक, जो किसमें दिया गया है, तो यह जो दिया गया बी में, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, इसमें बताना है कि कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो सबसे पहला दिया गया सूफीवाद जो कि दिव्य प्रेम का केंद्रीयता, जो कि सही दिया गया है। अगला है सिख पंथ, ईश्वर की अद्वैत और मानव समानता, ये भी सही दिया गया। अगला है सतपंथ, यह जो है सामाजिक भेदभाव रहित व्यक्ति संप्रदाय, ये भी सही है। अगला है सगुण, जो किसी भी प्रकार की मूर्ति पूजा की अस्वीकृति, जो कि गलत दिया गया। तो इसमें जो गलत ही चूज करना था, इसका जो गलत हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा, तो डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया सूची वन सूची दो को साथ मिलाइए और सूची को नीचे दिए गए कूट का सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ सूची वन दिया गया और सूची दो दिया गया, तो देख लेते हैं इसमें मिलान कौन सा सही हो जाएगा। तो सबसे पहला दिया गया प्राथमिक, प्राथमिक जो हो जाएगा कच्चे माल के निष्कर्ष हो जाएगा, तो यह तीन हो जाएगा। तथा अगला दिया गया पंचक, पंचक जो हो जाएगा उच्च स्तरीय निर्णय हो जाएगा, तो यह जो हो जाएगा चार नंबर हो जाएगा। तथा अगला दिया गया तृतीयक, तृतीयक क्षेत्र जो होता है यह सेवाओं का क्षेत्र होता है, तो यह जो दिया गया दो में दिया गया। अगला है द्वितीय क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र जो होता है यह कच्चे सॉरी निर्माण का क्षेत्र होता है, तो यह जो हो जाएगा एक नंबर हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा तीन चार दो एक हो जाएगा, जो किसमें दिया गया तो यह जो दिया गया वह बी नंबर में दिया गया, इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, फिर मिलान करने के दिया गया, दिया गया यहाँ समाचार पत्र दिया गया और प्रारंभ करने वाले व्यक्ति का नाम दिया गया। तो देख लेते हैं, सबसे पहले दिया गया बॉम्बे कॉर्निकल। बॉम्बे कॉर्निकल जो है इसकी स्थापना जो किए थे फिरोज शाह मेहता ने किए थे, तो यह जो हो जाएगा तीन नंबर हो जाएगा। तथा आगे दिया गया कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ जो था यह एनी बेसेंट द्वारा शुरू किया गया था, तो यह एक नंबर हो जाएगा। तथा अगला है लीडर, लीडर की स्थापना मदन मोहन मालवीय द्वारा किया गया था, तो यह दो नंबर हो जाएगा। तथा अगला है सर्च लाइट, सर्च लाइट जो था यह जो था सच्चिदानंद सिन्हा द्वारा, तो यह चार नंबर हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा तीन एक दो चार किसमें दिया गया, तो यह जो दिया गया सी में, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, बिहार के व्यक्तिगत सत्याग्रह से संबंधित तथ्यों में कौन सा सही नहीं है, इसमें बताना है कि कौन सा गलत दिया गया। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया। तो यह 28 नवंबर 1940 को शुरू किया गया था, जो कि सही है। इसके प्रथम सत्याग्रही श्री कृष्ण थे, जो कि ये भी सही है। अगला है इसके दूसरे सत्याग्रही अनुग्रह नारायण सिंह थे, जो कि ये भी सही है। तथा अगला दिया गौरी शंकर सिंह ने 4 दिसंबर 1940 को पटना में सत्याग्रह किए थे, जो कि गलत दिया गया है। यह जो पटना में ना करके यह कहाँ किए थे, तो यह जो गया में सत्याग्रह किए थे, तो यह गलत जो दिया गया डी नंबर, तो इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से 20 न्यूट्रॉन और 18 इलेक्ट्रॉन वाला कण कौन सा है, तो इसमें जो कण हो जाएगा यह बी नंबर हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर। आगे देख लेते हैं, वॉशिंग सोडा का सूत्र क्या हो जाएगा, बताना आपको कि वॉशिंग सोडा का सूत्र क्या हो जाएगा, यह जो हो जाएगा इसका डी नंबर हो जाएगा, ये N A two C O three into ten H two हो जाएगा, इसका आंसर जो हो जाएगा बी डी नंबर हो जाएगा। यही देख लेते हैं, यहाँ N A two C O three दिया गया है, यह किसका है, तो यह जो है बेकिंग सोडा का सूत्र है। तथा यहाँ एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि चूना पत्थर का सूत्र क्या होता है, तो चूना पत्थर का जो होता है यह सी ए सी ओ थ्री होता है, याद रखिएगा, इसका तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देख लेते हैं, निम्न में से किस बीमारी के लिए ट्राईवैलेंट के स्थान पर वाईवैलेंट ओ आर वी देने का निर्णय भारत सरकार ने लिया है, तो यह जो निर्णय लिए हैं पोलियो के टीका के रूप में, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि एंट अमीबा जिंजीवालिस के रहता है, बताना आपको कि एंट अमीबा जिंजीवालिस जो होता है कहाँ रहता है, यह जो रहता है यह रहता है पायरिया के पास पॉकेट में, इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। यह क्या हो जाता है, पायरिया के जो बीमारी होते हैं इसमें मुंह से दुर्गंध आने लगता है और यह दांत की एक बीमारी है। आगे देख लेते हैं, दिया गया शुक्राणु जनन का नियंत्रण होता है, तो यह जो नियंत्रण जो होता है वह एल एच द्वारा होता है, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया कि 15 से 30 मार्च 2023 तक सी ड्रैगन एक्सरसाइज 2023 किन देशों के बीच हुआ है। तो यह जो आयोजन जो किया गया था भारत और अमेरिका के बीच किया गया था। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन से नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत नहीं है। बताना है आपको कि इनमें से कौन सा नवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले दिया गया पवन ऊर्जा कोई स्रोत है। अगला दिया गया भूतापीय ऊर्जा, ये भी है, तथा अगला है जीवाश्मों से ऊर्जा, जो कि यह जो नहीं है। बाकी अगला दिया गया सौर ऊर्जा, ये भी है। तो इसमें नहीं वाला चूज करना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया दशा कुमार चरित्र किसने रची थी। बताना आपको कि दशा कुमार चरित्र जो है पुस्तक वह किसके द्वारा लिखा गया था। तो यह जो लिखा गया था डांडी द्वारा लिखा गया था। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। वही क्वेश्चन यहाँ दिया गया बाणभट्ट, बाणभट्ट के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया? तो यह जो हर्षवर्धन के दरबार में रहते थे इनके द्वारा कादम्बरी हर हर्षचरित की रचना किया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारत की पंचवर्षीय योजना डैश प्रचलित योजनाओं के आधार पर तैयार की गई केंद्रीय आर्थिक और सामाजिक विकास कार्यक्रम थी। यह जो विकास कार्यक्रम जो यह जो तैयार किया गया था यह यूएसएसआर के तौर पे किया गया था। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। जो कि भारत में योजना आयोग की स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना 15 मार्च 1950 को किया गया था, जो कि पहली पंचवर्षीय योजना इसी के तहत उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ किया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि विकास केंद्र उपागम किस योजना के अंतर्गत अपनाया गया था। बताना आपको कि विकास केंद्र उपागम जो किस योजना के अंतर्गत अपनाया गया था। तो यह जो अपनाया गया था चतुर्थ पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत अपनाया गया था, जो कि इसका कब से कब चला था? तो यह उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच में चला था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कामेट नमचा बरवा गुरला मांधाता निम्न में से किसके नाम है? तो यह जो नाम जो है यह हो जाएगा हिमालय के पर्वतीय चोटी का है। इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्राम पंचायत की संरचना में कौन कौन शामिल होता है। बताना आपको ग्राम पंचायत की संरचना में इनमें कौन कौन सा शामिल होता है। तो देख लेते हैं, इसमें जो शामिल पहला दिया गया निर्वाचन मुखिया जो कि होता है। अगला दिया गया है प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य जो 500 या उससे अधिक जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं, ये भी होते हैं। तथा अगला दिया गया पंचायत सेवक, जो कि पंचायत सेवक जो होते हैं वह शामिल नहीं होते हैं। तो इसमें एक और दो जो शामिल होते हैं, तो एक और दो किसमें दिया गया है? ए में। इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी ने जनवरी 2023 में किस पाकिस्तानी आतंकवादी को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है? तो यह जो घोषित किया गया है यह अब्दुल रहमान मक्की को किया गया है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, वंदे मातरम एक्सप्रेस ट्रेन चलाने वाली पहली महिला कौन बन गई है? बताना आपको कि वंदे मातरम एक्सप्रेस ट्रेन चलाने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो यह जो महिला बनी है वह सुरेखा यादव बनी है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि सुरेखा यादव एशिया की पहली महिला रेल लोको पायलट भी रही हैं। इसका जो आंसर जगह एन सॉरी बी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से किस क्षेत्रीय संगठन का मुख्यालय उस क्षेत्र के बाहर अवस्थित है। बताना है आपको कि कौन क्षेत्रीय संगठन है जिसका मुख्यालय उस क्षेत्र से बाहर अवस्थित है। यह जो अवस्थित है organisation of the petroleum exporting country, जिसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि इसको शॉर्ट में क्या कहते हैं तो इसे शॉर्ट में ओपेक कहा जाता है। जो कि इसकी स्थापना कब हुआ था तो इसकी स्थापना 1960 में हुआ था। जो कि इसमें कुल कितने देश हैं तो इसमें कुल तेरह सदस्य देश हैं। जो कि इसकी कहाँ मुख्यालय है तो इसकी मुख्यालय जो है यह वियना में है। जो कि वियना कहाँ पड़ता है तो वियना जो है ऑस्ट्रिया देश की राजधानी है, इसी वजह से यह कहाँ है तो बाहर में है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आज इतना ही रखते हैं। अगर पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।